गुड मॉर्निंग माय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। और सुबह के बज रहे हैं पाँच। आज साढ़े चार बजे एक हादसा होने से बच गया। ये पढ़ाई नहीं कर रहा है, सिर्फ़ किताब पकड़े हुए दिखा रहा है कि मैं पढ़ रहा हूँ, बट ये पढ़ बिल्कुल भी नहीं रहा है। और इन्होंने आज पाँच बजे ये खोल के बैठे हैं पंखा। और झाड़ू वगैरह तो मेरी हो गई है और मैंने चाय भी बना ली है। एक एक कप चाय पी लें, उसके बाद आगे का काम करते हैं। झाड़ू वगैरह पूरे घर में लगा दी है मैंने, गेट पर भी पानी छिड़क दिया। और देखिए कितना अंधेरा हो रहा है अभी, क्योंकि अभी पाँच ही बजे हैं तो रोशनी नहीं आई है, अभी अंधेरा सा हो रहा है। और ये प, ये कुर्सी रखी हुई है बेड के ऊपर, क्योंकि अभी पंखा खोला था इन्होंने। और फिर चाय पी के मैंने कर ली अपनी बाथरूम की सफाई, क्योंकि बस झाड़ू वगैरह तो हो गई थी, बाथरूम साफ़ कर लूँ, उसके बाद बाथरूम की धुलाई करने के बाद मैं सीधे नहा लूँगी। और क्या है कि पंखा क्यों खोल लिया है, क्या हो गया था, आज चार बजे से ही पंखे में कटर कटर की आवाज़ आ रही थी। तो पहले तो देखा कि शायद पंखे में कुछ टकरा रहा होगा, कोई चीज़ टकरा रही है जिसकी वजह से कटर कटर बोला है। कई बहुत बार चेक कर लिया, कई बार देख लिया, लेकिन क्या है कि जब पंखा आखिरकार जब कटर कटर उसकी बंद ही नहीं हो रही, तो फिर इन्होंने देखा, उसको देखा तो देखें कि जो जिससे पंखा टंगा रहता है, मतलब बोल्ट जो नीचे वाला बोल्ट जिससे पंखे को टंगा रहता है ऊपर, वो बोल्ट उसने दो तीन जगह से काट दिया था, बिल्कुल हल्का सा जुड़ा रह गया था। अगर थोड़ी देर और हम इसे नहीं उतारते तो जो पंखा था वो हमारे ऊपर ही गिरने वाला था। तो आज बच गए हम बहुत। तो फिर इसीलिए इन्होंने सुबह ही पहले पंखा उतार के उसका जो बोल्ट वगैरह है, जो नट बोल्ट होते हैं वो उसे चेंज करेंगे, वरना ये ये भी अच्छा है कि सुबह चार बजे हमारी आँख खुल गई इसकी कटर कटर से, अगर ऐसी आँख नहीं खुलती तो फिर हमारे ऊपर ही गिर जाता पंखा। तो बाथरूम की सफाई करने के बाद मैंने गेट पे पानी तो पहले ही छिड़क दिया था, सुबह उठ के सबसे पहले पानी डाल देती हूँ, लेकिन उसके बाद देखिए अभी भी कितना अंधेरा हो रहा है। तो बाथरूम की जो सफाई करती हूँ तो पानी आता है नीचे, तो यहाँ की भी धुलाई कर देती हूँ। उसके बाद दोबारा से वापस से गेट पे झाड़ू लगाने के बाद अच्छे से पूरे में पानी छिड़क के धुलाई कर दी गेट की और मार दिया वाइपर। और अब मैं जा रही हूँ सीधे वाइपर मार के नहाने। तो बस अब हमें, मैं नहा लूँगी और इनका भी पंखा जो है वो टंग गया। मैं तो नहा के निकल आई, ये नहाने के लिए चले गए हैं बाथरूम में, इनकी टॉवल मैंने दे दी और मैं आ गई यहाँ पर नहा के। और अब नहाने के बाद थोड़ा सा कुछ लगा लूँ, क्योंकि आजकल मौसम, अब ये होली के टाइम जो हवा चलती है इससे हाथ पैर और ज़्यादा फटने लगते हैं, तो कुछ कोल्ड क्रीम या एलोवेरा जेल कुछ भी होता है तो लगा लेती हूँ। और आज जो है, आज बृहस्पति है तो पीली साड़ी पहनी है, थर्सडे है आज, तो पीली साड़ी पीले कपड़े ही पहनती हूँ मैं, कोशिश करती हूँ। एक साड़ी मैंने निकाल रखी है तो बृहस्पति के दिन यही साड़ी पहन लेती हूँ मैं पीली।
और मैंने ये जो मेज़ पर दिख रहा होगा आपको तो मैंने दाल रात भिगो दी थी, चने की दाल और साबुत मसूर जो होती है काली वाली मलका भी बोलते हैं, ये दोनों चीज़ें मैंने भिगो दी थी। ओवरनाइट भिगो दी क्योंकि मुझे आज बनानी है, होली की तैयारी करनी है तो नमकीन बनानी है। और ये भी अब आ गए नहा के और अब बेटे की बारी है, ये भी गया है बाथरूम में, ये अपना फ्रेश होके अब नहाना धोना करेगा। और वैसे तो मैं रोज़ डेली नहा के सब बाल वगैरह नहीं काटती हूँ, पर आज कुछ ज़्यादा उलझ रहे थे और थोड़ा टाइम भी था तो मैंने कहा लाओ चलो बाल भी सीधे कर लेती हूँ, उलझे हुए हैं बहुत ज़्यादा तो इन्हें सुलझा लूँ, उसके बाद मैं अपनी मंदिर की सफाई करूँगी और पूजा करूँगी। तो यहाँ पर एक सूखे कपड़े से मैंने सारे जो फ़ोटो वगैरह हैं उन्हें पोंछ दिया है। और मेरे पास पीतल की ज़्यादा कोई मूर्ति नहीं रखती, सिर्फ एक कान्हा जी हैं और शंख है और घंटी है जिससे मुझे सुबह को स्नान कराना होता है, बाकी सब फ़ोटो हैं तो उनको तो कपड़े से ही पोंछ देती हूँ मैं। तो उसके बाद मैंने कान्हा जी को, मेरा मंदिर जो है ऊपर दीवार पे लगा रखा है तो नीचे बिठा के मैं कान्हा जी को टांग, सॉरी कान्हा जी को नीचे बिठा के मैं जो एक बेला है मेरे पास पीतल का फूल का बेला होता है उसी में रख के मैं शंख घंटी और कान्हा जी को नहला देती हूँ उसी में रख के। और फिर ऊपर पूजे मंदिर मतलब नीचे मैं मंदिर इसलिए नहीं रखती हूँ क्योंकि बार बार चलना फिरना होता है तो पैर भी वगैरह जाते हैं, चप्पल भी कभी चली जाती है, तो इसलिए मैंने ऊपर टांग दिया है मंदिर क्योंकि थोड़ी शुद्धता भी रहना ज़रूरी है मंदिर में। तो फिर कान्हा जी का तो हो गया स्नान और अब मैं कर लूँगी पूजा। पूजा मत थोड़ा सा बीस पच्चीस मिनट का टाइम तो लग ही जाता है सुबह की पूजा में, जो अपना पाठ वगैरह करना होता है या जो भी चालीसा वगैरह पढ़ना होता है उसे मैंने नहाने के बाद कान्हा जी को नहलाने के बाद कर ली। उसके बाद हो गई मेरी आरती। और जो रात की दाल रखी है मेरी फूली हुई, उसको मैं पूजा करने के बाद पहले मैंने उसे एक बार फिर से पानी से धो लिया और धोने के बाद मैंने इसे एक बाहर बरामदे में ही खाट डाल के, क्योंकि सुखाना तो है नहीं धूप में, बस हवा लगानी है ताकि इनका जो मॉइस्चर है वो सूख जाए। तो मैंने अलग-अलग दोनों कपड़ों में, एक दुपट्टा है मेरे पास, दुपट्टे थे तो उसी पे फैला दी। इसमें मतलब इसका जो पानी है वो सारा निचोड़ के फिर फैला दी, इसमें हवा लग जाए ताकि। और इधर जब तक बना लिया मैंने अपना इनका सुबह का नाश्ता और खाना, ये नाश्ता और खाना के बाद ही जब पूरा सारा काम फिनिश कर लूँगी उसके बाद करूँगी। तो उसके बाद मैंने किचन में नाश्ता खाना हो गया था मेरा, तो बर्तन वगैरह धुल दिए मैंने। चाय बना के फिर से पी ली एक बार, क्योंकि चाय तो जितनी पियो उतनी कम लगती है मुझे। और अब मैं करूँगी तैयारी इसकी। और ये कल मैंने ये बलगुरियाँ भी बना दी थी कल, जो कि सूख जाएंगी अब दो चार दिन तो अभी हैं ही, तो ये सूख जाएंगी। तो उसके बाद अब चलते हैं किचन में, बनाएंगे नमकीन। और नमकीन वाला जो वीडियो है वो आपको नेक्स्ट में मिलेगा। तब तक के लिए बाय बाय।